हेलो दोस्तों तो आज मैं जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ ना, उसके बिना हम बिहारियों की ठंड इनकम्प्लीट है। ठंड के मौसम में ये हरे मटर का नाश्ता हर किसी को बहुत पसंद आता है। तो आशा करती हूँ आपको भी मेरी ये रेसिपी अच्छी लगेगी और आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई चढ़ा दिया है और उसमें मैंने एक चम्मच के करीबन सरसों तेल डाला है और साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है दो लाल मिर्च तोड़कर, आधा चम्मच जीरा, साबुत जीरा और एक छोटा सा प्याज मैंने स्लाइस करके इसमें डाल दिया है। और इन सभी चीज़ों को हम एकदम अच्छे से पका लेंगे दो मिनट तक। टेस्ट को और इन्हेंस करने के लिए मैं यहाँ पे दो हरी मिर्च को मैं टुकड़ा टुकड़ा करके इसमें डाल दूँगी। हरी मिर्च ज़रूर डालेगा, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। और प्याज को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस जस्ट थोड़ा सा जब कलर चेंज हो जाए प्याज का, तब तक हमें इसे पका लेना है। इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी पोहा या चिवड़ा, हमारे यहाँ पे इसे चिवड़ा बोलते हैं। फिर इसके कलर को थोड़ा और अच्छा खूबसूरत बनाने के लिए मैंने इसमें डाल दिया है हाफ़ चम्मच हल्दी पाउडर। उसके बाद हम इन्हें पाँच मिनट तक कंटिन्यू इसे चलाते हुए पकाएँगे। इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, नहीं तो ये नीचे से जलने लगेगा। तो आपको इसे कंटिन्यू चलाते चलाते पका लेना है जब तक कि ये एकदम क्रंची ना हो जाए। तो देखिए इसका क्रंच, ये बहुत ही अच्छे से क्रंची हो चुका है। ज़्यादा इसे पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, पाँच मिनट में ही ये अच्छे से क्रंची हो जाता है। तो अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक और साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है आधा चम्मच आमचूर पाउडर। इससे हमारे चिवड़े का ना बहुत ही अच्छा चटपटा सा टेस्ट आएगा, तीखा चटपटा एकदम ज़बरदस्त सा टेस्ट आएगा। अब मैं इसे निकाल लूँगी दूसरे बर्तन में। फिर मैं उसी बर्तन में एक चम्मच तेल डालकर इसमें हम मूंगफली डाल देंगे और मूंगफली को भी हम एकदम अच्छे से भूनेंगे जब तक कि हमारी मूंगफली एकदम क्रंची ना हो जाए। तो हमें मूंगफली को अच्छे से पका लेना है। तो देखिए हमारी मूंगफली भी अच्छे से पक गए हैं। अब मैं मूंगफली को भी क्या करूँगी, एक दूसरे बर्तन में निकाल दूँगी। फिर उसी तेल में जब हमारा थोड़ा सा तेल बचा हुआ था तो मैं उसमें और एक चम्मच के करीबन तेल ऐड कर दी हूँ और इस बार हमने इसमें डाल दिया है दो हरी मिर्च को स्लिट करके और एक बड़ा सा प्याज को मैंने स्लाइस करके इसमें काट के डाल दिया है। अब हम इसे एकदम अच्छे से पकाएंगे। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस जब तक ये प्याज हमारा नरम ना हो जाए तब तक ही हमें इसे पका लेना है। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप हरे मटर और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इन सभी को हम एकदम अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे। ठंड में ना अक्सर मेरे घर पे ये नाश्ता हमेशा से बनता और सभी का फेवरेट है। तो आपके घर में ठंड में क्या बनता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और जो भी बिहार और यूपी से हैं उनके घर में तो ये ज़रूर बनता होगा।
तो अब हम इसे क्या करेंगे, ढक कर पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। इसके बाद ढक्कन उठाकर फिर से हम इसे कंटिन्यू दो मिनट के लिए चलाते हुए पका लेंगे। देखा जाए तो आप इसे बिहारियों का ट्रेडिशनल नाश्ता भी बोल सकते हैं। जैसे ही मार्केट में हरे मटर आते हैं ना, वैसे ही घर में ये बनना स्टार्ट हो जाता है। अब हमारे देखिए मटर अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम इसे चेक कर लेंगे कि मटर हमारे अच्छे से पके हैं कि नहीं। तो देखिए मैं दबा रही हूँ तो ये अच्छे से दब जा रहा, थोड़ा गर्म था तो भी ये पक गए हैं बहुत ही अच्छे से। तो अब हम क्या करेंगे, गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और उसमें जो हमने भुजा हुआ चूड़ा रखा था ना, उसे डाल देंगे और जो हमने फ्राई करके मूंगफली डाल देंगे और इन तीनों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये ना खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है तो आप इस रेसिपी को ना एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं दावे से कह सकती हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो हमारा शाम का नाश्ता तो यही होता है ठंड में। तो आप बताइए आपके घर में ठंड में शाम का नाश्ता क्या होता है? तो देखिए कितने ज़बरदस्त दिख रहे हैं। तो अब हम थोड़े अपने लिए परोस लेते हैं। तो मैंने इसे एक प्लेट में अच्छे से परोस लिया है शाम के नाश्ते के लिए। देख रहे हैं ना कितना ज़बरदस्त दिख रहा है, मज़ा आ जाता है इसे खाकर। हरे मटर का तो हम वेट करते कि कब ये मार्केट में आए और हम चिवड़ा या पोहा जो भी आप बोले हम इसे इसके साथ बना कर खाएँ। तो शाम के नाश्ते में इस रेसिपी को एक बारी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो शाम में गर्मा गर्म चाय के साथ चूड़ा और मटर का भूजा बनाकर इंजॉय कीजिए। होपफुली वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर पसंद आई तो लाइक, कमेंट और आपके फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। और चैनल पर नए हैं और आपको मेरा काम थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। अगर नहीं आया हो ना तो भी सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thank you video को अंत तक देखने के लिए।